कोटा बारा रेल मार्क पर कल्यान पुरा मार्क के मध्य इसते तो रेल बे अंडर पास दर्या बना हुआ है यह अंडर पास सीमलिया ग्राम पंचायत से कल्यान पुरा कालरेबा उकल्दा सहित कई गाउं को जोड़ता था जिसमें बरसात के बाद से ही 10 से 12 फिट पानी भरा हुआ है अस्तानी निवासी मनोस्तिवारी के अनुसार अंडर पास में जल भरा होने के कारण ग्रामिनों को 3 किलोमेटर के अस्तान पर 6 से अधिक किलोमेटर की दूरी को तै कर अपने गंतब अस्तल पर पहुँचना पड़ता है दाय मुखे नहर से कच्चा रास्ता होने के कारण बरसात में आवा गवन बादीत रहता है जिसके कारण ग्रामिन परिशान है ग्रामिनों ने मांग की है कि इस समस्या का रेल्वे विवाग के द्वरा और विलंब कारवाई करते हुए अस्ताई समाधान कर ग्रामिनों को राहत प्रदान की जाए इस रेल्वे अंडर पास में पानी भरा होनने के कारण तीन किलो मिटर से अधिक घुमकर छे से साथ किलो मिटर की दूदी को प्तै करकर अपने गंतव विश्थल पर पहुचरा पढ़ रहा है यह प्रतिवर्ष की समश्चा है रेल्वे अंडर पास का निर्मान कर आ था अब भी ग्रामिनों ने रेल्वी भाक को चेता है था कि इस अंडर पास में प्रतिवर्ष पानी भर्णी की समश्चा की चलते मार्ग अभूत हो जाएगा प्रंतु रेल्वे डाग केदिकारियों ने जो लापरवाई की उसका प्रिणाम हमारे सामने पुर्तिवस ग्रापवासियों को इस अंडरपास में पानी के भणने के कारण अधिक दूरी तेकर सिम्लिया कस्थे पर पोजना पड़ता है रेल्वे भाग से मांगें कि उप्रोप्त मौके पर अपनी टीम के द्वारा निरक्षन कराकर इसका इस्ताहिस समधान किया जाए